जब राम और लक्ष्मण हनुमान जी और सुग्रीव इत्यादि को मिले और उस समय यह तय हुआ कि संपूर्ण वानर सेना को विविध स्थानों में भेजा जाएगा, जिससे कि वो सीता देवी को ढूंढ सकें। उस समय उत्तर दिशा में, पूर्व दिशा में, पश्चिम दिशा में अलग-अलग लोगों को भेजा गया सुग्रीव के द्वारा। लेकिन दक्षिण की पार्टी हनुमान जी, अंगद और जाम्बवान को दी गई। और उस समय रामचंद्र जी हनुमान जी को बुलाकर कहते हैं, ददौ तस्य ततः प्रीत स्वानाम अंकोभिशोभित अंगुल्यम अभिजानानाम राजपुत्र परंतप। कहते हैं बड़े प्रेम से, बहुत स्नेह भाव से, स्वानाम अंकोपशोभितम, रामचंद्र जी ने अपने उंगलियों की अंगूठी निकाली और उस अंगूठी को निकालकर अंगुल्यम अभिजाना नाम, और वो अंगुली, वो अंगूठी जो निरंतर उनके अंगुली में रहती थी और जिसके विषय में सीता भली भांति जानती थी, राजपुत्र्य परंतप, और उस अंगूठी को रामचंद्र जी ने हनुमान जी को भेंट स्वरूप दिया और कहा, जब सीता देवी को मिलोगे तब ये अंगूठी उन्हें प्रस्तुत करना। सीता देवी तुरंत समझ, समझ जाएगी कि आप मेरे दूत हो। तो तब रामचंद्र जी ने हनुमान जी को ये अंगूठी दी, क्योंकि रामचंद्र जी जानते थे कि अगर इस मिशन को कोई सफल कर पाएगा तो वो केवल हनुमान जी। अब वर्णन आता है कि उस अंगूठी को लेकर जब अंगद, जाम्बवान और बाकी वानर जो दक्षिण दिशा में जा रहे थे चले, तो संपत्ति ने उनको एक दिशा दिखा दी थी कि किस दिशा में चलना है। और जब वो एक स्थान पर आए तो वो समझ गए कि हम लोग कुछ समझ नहीं पा रहे, जाना है तो किस दिशा में जाना है। तो संपत्ति के मिलने से पूर्व ये घटना घटी कि सभी लोग परेशान थे कि हम करें तो क्या करें। उस समय अंगद कहने लगे, लगता है हमें आत्महत्या कर लेनी चाहिए। फिर दूसरे एक वानर ने कहा, पता नहीं सुग्रीव रामचंद्र दोनों अपने घरेलू कार्य को पूर्ण करने के लिए हम लोगों को क्यों लगाए, और हम लोग भी इतने मूर्ख क्यों हैं कि अरे सुग्रीव की पत्नी और उनको बचाने में रामचंद्र जी ने वालों की हत्या की और उसके पश्चात अभी हम लोग को भेज दिया राम की पत्नी को ढूँढने के लिए। अन्य किसी की पत्नी को ढूंढना क्या हमें शोभा देता है क्या? इस प्रकार जब हम सेवा में लगें और सेवाएँ बड़ी कठिन हो और सेवाओं में आपत्ति आए, तो आपत्ति वाली परिस्थिति में क्या होता है? तीन प्रकार की परिस्थितियाँ उत्पन्न होती हैं। पहला तो हम लोग ब्लेम करने लगते हैं, बुरा भला कहने लगते हैं, आरोप करने लगते हैं। दूसरा, लेजीनेस या हमारे अंदर आलस उत्पन्न हो जाता है, या हमको लगता है कल जो किया आज भी वही कर रहे हैं, कल भी वही करेंगे, कुछ तो बदलने वाला नहीं, वही प्रसाद पाना है और सोना है, क्या लाभ। तो इस प्रकार कुछ वानर कह रहे थे, इतनी दूर आ गए, कुछ समझ में नहीं आ रहा किस दिशा में जाना है, यहीं बैठ के सो जाओ, रिटर्न जाकर रिपोर्ट करेंगे कि विफल हुए, डांट पड़ेगी, पता नहीं और किस दिशा में भेज देंगे। अच्छा है न उनको पता हम कहाँ हैं, हम भी उनको नहीं बताते हमने क्या किया क्या नहीं किया। यहाँ पर भी कोई कम वृक्ष नहीं है, यहाँ पर भी बहुत सारे फल मिल जाएँगे, यहीं पर हम लोग रहकर अपनी सेवा करेंगे, भोग करेंगे, आनंद करेंगे। तो ये लेजीनेस या आलस्य की बात। तीसरा, जो अंगद ने प्रतिक्रिया प्रदर्शित की, वो बड़े डिप्रेस हो गए, अर्थात बड़े ही चिंताग्रस्त होकर मायूस हो गए, आशा विहीन हो गए। और ऐसी आशाहीनता में हम लोगों को लगता है कि भविष्य में कुछ संभव नहीं। तो इसलिए ये महत्वपूर्ण है समझना, जब हम अपनी बुद्धि का प्रयोग करेंगे तब उस बुद्धि के प्रयोग से हम अपने विवेक शक्ति को सुशक्त बनाकर, उस विवेक शक्ति के अंतर्गत जान कब आती है? जब हमने किसी की सेवा की हो जिसके कारण सुकृति प्राप्त हो, और जब उस सुकृति के कारण जब कृपा हो। तो जब तक हम सुकृति नहीं प्राप्त करेंगे और जब तक कृपा नहीं प्राप्त करेंगे तब तक विवेक प्राप्त करना संभव नहीं, और जब तक सही विवेक न हो तब तक उचित निर्णय हम नहीं ले पाएँगे। तो इसलिए उचित निर्णय लेने की शक्ति सुकृति, कृपा और विवेक के ऊपर निर्भर करता है। और तब हनुमान जी ने उनको समझाया, नहीं, इस प्रकार की बेवकूफी की बातें छोड़ दो, आगे चलें, आगे चलकर संपत्ति मिले। और संपत्ति बोले, मैं तो सोच रहा था कि मैं नालायक हूं, उड़ भी नहीं पा रहा हूं, कुछ नहीं कार्य कर पा रहा हूं, लेकिन लगता है भगवान की सेवा होनी हो तो किसी को भी निमित्त बना सकते हैं। जो व्यक्ति बड़ा ही दुर्बल सा लगे, जो व्यक्ति हर प्रकार के निपुणता से शून्य लगे, जो व्यक्ति ऐसा लगे कि पंगु है, भगवान अपने बड़ा ही क्रांतिकारी कार्य में, सेवा में ऐसे महत्वहीन व्यक्ति को भी महत्वपूर्ण सेवा देकर उसे सदा के लिए अमर बना सकते हैं। इसलिए भगवान की सेवा है, ये किसी व्यक्ति के उद्योग की योजना नहीं बन रही, ये किसी व्यक्ति का निजी पुरुषार्थ की सिद्धि नहीं। भगवान की सेवा में सबसे प्रमुख मुद्दा है अनिश्चितता। अनिश्चितता क्यों प्रमुख है? क्योंकि भगवान अपनी इच्छानुसार सेवक को सेवा में नियोजित करेंगे। किस सेवक को किस सेवा में कब किस प्रकार किस मापदंड के अनुसार और कितने हद तक, इस इन सभी विषयों के संबंध में पूर्ण अनिश्चितता होती है। इसलिए भगवान की भक्ति में उस प्रकार के स्वयं के पूर्व कर्मानुसार प्राप्त गुण और कलाओं के ऊपर श्रद्धा रखकर नहीं चल सकते। क्षण क्षण हमें भगवान के ऊपर अवलंबन होना है, भगवान के ऊपर निर्भर होना है। तब जाकर हम देखते हैं कि भगवान ने संपत्ति को भी जिसके पर नहीं थे, उनकी सबसे शक्तिशाली जो गुण था, उनकी शक्ति का स्रोत उनके परों में था। तो कर्मानुसार जो हमें कला प्राप्त हो, जिस कलाओं के आधार पर हमारी अपनी निजी आइडेंटिटी बने, अपना स्वरूप तैयार हो, जिसके कारण लोग हमें समझे, जाने और हमारे प्रति लोग आकर्षित हों, वास्तव में संपत्ति का वो सबसे प्रमुख गुण ही समाप्त हो चुका था। तो कई बार हमें लगता है कि मैं इस कार्य में, इस गुण में, इस कला में निपुण हूं, तो इस कला के माध्यम से मैं भगवान को संतुष्ट करूंगा, सेवा सिद्ध करूंगा। नहीं, भगवान कब किस समय आपके कौन से गुणों को प्रयोग करेंगे जो आपको भी अपने मूल्यांकन के अनुसार आपने महत्व नहीं दिया होगा। इसलिए यहाँ पर हनुमान जी के विशेष हस्तक्षेप के कारण ये सभी यहाँ तक पहुँचे और संपत्ति से दिशा प्राप्त करके वो निकले। अब देखिए, संपत्ति भी अकेले थे। अब ये वानर सब उस वानर सेना का प्रतिनिधित्व कर रहे थे जो बड़ा ही विशाल था। रामचंद्र जी की इस वानर सेना की संख्या कितनी थी, ये वर्णन आता है रामायण में। तो इस संख्या को समझाने से पूर्व वाल्मीकि जी गिनती का पूरा हिसाब देते हैं। एक लाख अर्थात एक और उसके आगे पाँच शून्य को कहते हैं एक लाख। एक लाख करोड़ को कहते हैं एक शंकु। एक लाख शंकु को कहते हैं एक महाशंकु। एक लाख महाशंकु को कहते हैं एक वृंद। एक लाख वृंद को कहते हैं एक महावृंद। एक लाख महावृंद को कहते हैं एक पद्म। एक लाख पद्म को कहते हैं एक महापद्म। एक लाख महापद्म को कहते हैं एक खर्व। एक लाख खर्वों को कहते हैं एक महाखर्व। एक लाख महाखर्वों को कहते हैं एक शंख। एक लाख शंख को कहते हैं एक एक लाख शंख को कहते हैं एक ओघ, और एक लाख ओघ को कहते हैं एक महाओघ। और रामचंद्र जी की सेना में सौ करोड़ महाओघ वानर थे। तो आप लोग आज रात को बैठकर हिसाब लगा लेना कि कितने वानर होंगे। तो इतनी विशाल वानर सेना में भगवान ने हनुमान जी को शक्ति प्रदान की थी। क्यों? क्योंकि हनुमान जी के अंदर सबसे विशेष बात थी कि सर्वाधिक शारीरिक शक्ति होते हुए भी सर्वाधिक विनम्र थे और सर्वाधिक अनुशासनशील थे। तो इसलिए यहाँ पर हनुमान जी की बुद्धि और मन दोनों की स्तुति हुई है।
हनुमान जी अंगद को कहते हैं कि देखिए, हम लोगों को उत्साह के साथ कार्य करना चाहिए बुद्धि का प्रयोग करके। और आठ प्रकार के बुद्धि के लक्षण हनुमान जी वर्णन करते हैं अंगद को। पहला लक्षण है द इंक्लिनेशन टू हियर, सुनने की इच्छा। दूसरा द कैपेसिटी टू हियर, सुनने का सामर्थ्य। तीसरा कॉम्प्रहेंशन एबिलिटी, समझने की ताकत। चौथा मेमोरी, स्मरण शक्ति। पांचवा capacity to reason in favour, पक्ष में बोलने का सामर्थ्य। छठा कैपेसिटी टू आर्ग्यू अगेंस्ट, विपक्ष में बोलने की शक्ति। और सातवां deep insight into the meaning, अर्थ के विषय में गहरा ज्ञान रखना। और आठवां इन सभी पक्षों को हर दृष्टिकोण से देखकर समझकर इसका वास्तविक निचोड़ निकाल पाना, इसको कहते हैं ट्रू विजडम। ज्ञान और विज्ञान का समन्वय करके जो वास्तव में इस परिस्थिति का सार निकाल सके। तो ये आठ बुद्धि के लक्षण हनुमान जी वर्णन करते हैं और अंगद जी को कहते हैं, आइए पूर्ण उत्साह के साथ फिर इस प्रयास को हम बनाए रखें। और तब वो लोग पहुँचते हैं समुद्र के तट पर। वेदांत देशिका जी जो कि बहुत बड़े श्री वैष्णव आचार्य हुए, उन्होंने बड़ी सुंदर एक उपमा दी है। हाँ, ये वास्तविक ऐतिहासिक घटनाएँ तो हैं ही, लेकिन साथ-साथ ये भी कहा कि मान लीजिए अगर सीता की उपमा एक जीव से दी जाए, जब तक सीता देवी प्रभु रामचंद्र जी के चरणों की भली भांति सेवा कर रही थी कोई समस्या नहीं आई, लेकिन जिस क्षण सीता देवी का ध्यान उस स्वर्णिम मृग की ओर गया तो उस समय मन रूपी रावण अपने दस ज्ञानेंद्रिय और कर्मेंद्रिय को लेकर उस जीव को हस्तगत कर समुद्र भव सागर के बीचों बीच शरीर रूपी, हरे कृष्ण, ठीक है, शरीर रूपी उस लंका टापू में स्थित कर दिया और बंदी बना लिया। महत्व की बात यह है कि जब तक जीव इस भौतिक भवसागर के अंतर्गत शरीर के अंदर स्थित है, तब तक छूट पाना बड़ा कठिन है। तो उस जीव को वहाँ से निकालने के लिए भगवान अपने दूत को नियुक्त करते हैं और इसका यहाँ पर ये विशेष वर्णन आया है। वो क्या? सर्वलोकस्य धर्मात्मा शरण्यम शरणम पुरा गुरो मे राघवो सोयम सुग्रीवम शरणम गत। जब रामचंद्र जी और लक्ष्मण हनुमान जी को सर्वप्रथम मिलते हैं तो लक्ष्मण ये श्लोक सुनाते हैं। रामचंद्र जी सुग्रीव के चरण कमलों का आश्रय लेना चाहते हैं, सुग्रीवम शरणम गत। क्यों? क्योंकि ग्रीव का अर्थ है कंठ, सुग्रीव अर्थात सुंदर कंठ वाले। कंठ के माध्यम से क्या प्रस्तुत होता है? कंठ के माध्यम से ध्वनि प्रस्तुत होती है, शब्द प्रस्तुत होता है, और वो शब्द वास्तव में अर्थ से युक्त होता है। इसलिए यहाँ ये वर्णन आया है कि Sugriv is the beautiful throated one and the sound is in service of the transcendental knowledge. अर्थात सुग्रीव वास्तव में ऐसे ज्ञान के मूर्तिमान प्रतीक हैं और ऐसे ज्ञान के मूर्तिमान प्रतीक उनके प्रमुख सेवक हैं हनुमान जी, जो कि वास्तव में शब्द का प्रतिनिधित्व करते हुए भगवान के संदेश को प्रभु रामचंद्र जी तक पहुंचाते हैं। इसलिए transcendental knowledge which is carried through sound vibration. और ये केवल हनुमान जी नहीं, संपूर्ण वानर सेना, क्योंकि वानर अर्थात वो जो नर नहीं और न पशु है। उसी प्रकार वानर का अर्थ होता है वो जो व्यक्ति पशु, जो व्यक्ति मनुष्य योनि में दिखे, लेकिन उसको देखकर आश्चर्य होगा कि इतने दैवी गुण कैसे। तो वानर के दोनों अर्थ हैं। तो इसलिए वानर सेना का अर्थ वो संपूर्ण दैवी गुणों से युक्त वैष्णवों की सेना जो दिव्य ज्ञान को शब्द के रूप में बद्ध जीव तक पहुंचाकर उन बद्ध जीवों के समक्ष ये प्रस्ताव रखे कि आप प्रभु रामचंद्र जी से दूर हो गए हो, क्या पुनः आप प्रभु रामचंद्र जी की सेवा में नियोजित होना चाहते हो अथवा नहीं?
वानर सेना वो वैष्णवों की सेना है जो भगवान के संदेश को लेकर, भगवान के प्रेम प्रस्ताव को लेकर जीवों तक पहुंचाए और जीव के मन के भाव को, उनके प्रत्युत्तर को, उनकी प्रतिक्रिया तो पुनः भगवान तक पहुंचाए। और इन दोनों के बीच में जो व्यक्ति होते हैं प्रमुख, वो है हनुमान जी, जो कि गुरु के प्रतीक हैं। इसलिए संपूर्ण वैष्णवों की सेवा और उनमें गुरु जो कि इस संदेश को लोगों तक पहुंचाए। इस प्रकार संपूर्ण रामायण को हम बड़े आनंद पूर्वक समझ पाते हैं कि कैसे भगवान हनुमान जी को नियुक्त करके, हनुमान जी को अपना दास बनाकर सुंदर कांड के इन सुंदर लीलाओं के माध्यम से सबसे सुंदर लीला प्रस्तुत की, क्योंकि जब तक भगवान की सेवा स्थापित नहीं होगी तब तक जीव के हृदय में कोई सुंदरता, सौंदर्य अनुभव नहीं की जा सकती। तो इसीलिए यहाँ पर हनुमान जी जब समुद्र के तट पर आए, तब जाम्बवान ने हनुमान जी को उनकी शक्ति का आभास कराया और तब बचपन में जो वरदान प्राप्त हुए थे, हनुमान जी को वो पुनः स्मरण हुए। हनुमान जी ने अपना विशालकाय स्वरूप धारण किया और तत्पश्चात छलांग लगाए। सौ योजन की वो यात्रा करनी थी, सौ योजन पार करना था, उस समुद्र को लांघना था। आरंभ में जामवान ने सबसे प्रश्न किया, सौ योजन कौन पार कर सकता है? किसी ने कहा हम दस योजन, दूसरे ने कहा हम बीस योजन, तीसरे ने कहा हम तीस योजन। अंगद ने कहा मैं सौ योजन छलांग लगाऊँगा लेकिन पुनः लौटने की शक्ति नहीं होगी। तो ये सौ योजन छलांग लगाते हुए हनुमान जी जब उठे तो सर्वप्रथम सबसे पहली जो बाधा आई उनका नाम था मैनाक। मैनाक पर्वत प्रकट होके हनुमान जी को कहने लगे, देखिए इतना सुंदर सोने का ये पर्वत है, विश्राम कीजिए, आप थक गए हो। ये साधक के जीवन में प्रथम चुनौती है, जिसको कहते हैं कंप्लेसेंसी या आराम करने की प्रवृत्ति। हाँ, कभी-कभी लगता है बहुत हम लोगों ने नाम जप कर लिया, इतना नाम क्यों जप रहे हो, थोड़ा विश्राम भी करो। सोलह माला कब से करते आ रहे हो, थक गए होंगे, थोड़ा दिन विश्राम दो, दस दिन पंद्रह दिन माला मत करो, फ्रेश होकर फिर जाप करने लगोगे, नई रुचि आएगी। हो सकता है मन इस तरह का प्रस्ताव दे। तो साधना के संबंध में विश्राम करने की इच्छा उत्पन्न हो सकती है। इसलिए साधना करते समय निरंतर कर्मठ प्रयत्न करना चाहिए, कभी उससे आनाकानी नहीं करनी चाहिए। दूसरा, सुरास। जब आगे गए, एक विशाल काय राक्षसी आ गई, अपना मुंह खोल दिया, बोला मुझे ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त हुआ है, जो भी आएगा मेरे मुख के अंदर प्रवेश करके ही जा सकता है। तो हनुमान जी ने अपना शरीर विशाल बनाया, तो सुरास ने अपने शरीर को उससे भी विशाल बनाया, हनुमान जी ने फिर उससे विशाल बनाया। दोनों के बीच में इस प्रकार का, इस प्रकार की स्पर्धा लग गई। और तब हनुमान जी ने अचानक ऐसी प्रतिक्रिया की, अपने शरीर को बहुत ही तुच्छ बनाकर सुरास के मुख के अंदर गए और बाहर निकल गए और कहा कि आपके वरदान को पूर्ण किया। ये दूसरी चुनौती हमारे भक्ति के जीवन में है और ये हम लोगों के सेवा के संबंध में उत्पन्न होता है। वो क्या? स्पर्धात्मक प्रवृत्ति। ये भक्त इस प्रकार की सेवा कर रहा है, वो भक्त इस प्रकार की सेवा कर रहा है, हम भी ऐसी सेवा करेंगे। तो सामाजिक रूप से हम सभी कई बार मन में अलग-अलग प्रकार की स्पर्धा का भाव लेकर चलने लगते हैं। इसलिए स्पर्धात्मक प्रवृत्ति से बचना है। सुरास ने हनुमान जी को आशीर्वाद दिया और कहा, तुमने इस स्पर्धा के भाव के ऊपर विजय प्राप्त की, आगे जाओ, साधना में आगे बढ़ो, आप सीता तक पहुंचने के लिए सक्षम हो। आगे गए तो अचानक समुद्र के अंदर सिंहिका नाम की राक्षसी ने हनुमान जी के परछाई को पकड़कर उनको खींचने लगी। हनुमान जी उस परछाई के माध्यम से खींचते हुए नीचे गए, सिंहिका के मुख के अंदर प्रवेश किए, उनको कुचल डाला, समाप्त कर दिया। तीसरा, द्वेष। साधक के जीवन में दूसरे भक्तों के सत्संग में संबंध से संबंधित द्वेष उत्पन्न हो सकता है। तो जब वैष्णव के साथ हम संबंध स्थापित करें तो कभी भी द्वेष को समाप्त करना हो तो केवल वैष्णवों की सेवा करके, उनकी स्तुति करके द्वेष को एडजस्ट करना लगभग असंभव है। द्वेष को समाप्त ही करना है और एडजस्ट करना हो तो कैसे? उस तत्कालीन द्वेष को भूलकर हमें उसके विपरीत कार्य करते हुए वैष्णवों की सेवा और उनकी स्तुति करनी है। तो इस प्रकार हनुमान जी भ्रमण करते हुए साधक के भी जीवन के चुनौतियों को प्रस्तुत करते हुए साधना में आलस्य, सेवा में स्पर्धा और संबंधों में द्वेष किस प्रकार हमारे वैरी के रूप में प्रकट होकर हमारे भक्ति भाव में हस्तक्षेप करेंगे, इसको वर्णन किया और आगे पहुँचे। जैसे ही लंका में पहुँचे तो वहाँ पर थी लंकिनी। लंकिनी आकर कहती है हनुमान जी को, किसकी अनुमति से आप यहाँ आए हो? हनुमान जी ने सीधा एक छोटा सा झापड़ दिया, बड़े आराम से झापड़ दिया, पूरा पावर के साथ तो नहीं दिया, लेकिन जो कुछ भी था हनुमान जी ने यूँ इस तरह मारा, वो दूर जाके गिरी। भागी भागी आई, हनुमान जी को प्रणाम करके कहती है, ब्रह्मा जी ने ये भविष्यवाणी की थी, जिस दिन लंका में कोई वानर आके मुझे झापड़ मारेगा उस दिन समझ जाना कि रावण की मृत्यु निश्चित है। तो इसलिए मैं समझ गई अब रावण का ज्यादा फ्यूचर नहीं रहा। तो ये लंकिनी किसका प्रतीक है? मिथ्या अभिमान का प्रतीक, कि भक्त का अपना निजी रवैया, सेवा तो एक और, लेकिन सर्विस एटीट्यूड, साधना का एटीट्यूड, संबंधों में एटीट्यूड, भाव क्या है। तो लंकिनी ऐसे मिथ्या अभिमान का भाव प्रस्तुत कर रही है, और जो मिथ्या अभिमान का भाव आए, वो अभिमान का भाव हमारी सेवा, हमारे साधना और हमारे संबंधों में, हमारे हर कार्य में बाधा बनेगी। और इसलिए हनुमान जी ने उसको कुचलकर तुरंत एक छोटा सा रूप धारण करके पूरे लंका में भ्रमण करने लगे। अलग-अलग स्थानों में ढूंढ कर भी जब सीता देवी नहीं दिखी, तब अंतःपुर में अलग-अलग रानियों को देखे। अर्धनग्न अवस्था में उन रानियों को देखकर हनुमान जी के मन में एक प्रश्न उठा। कामम दृष्टा मया सर्वा विसृष्टा रावण स्त्रिया, न तो मे मनसा किंचित वैकृत्यम उपपद्यते। मैं ब्रह्मचारी हूँ, लेकिन फिर भी रावण के अंतःपुर में इन सब स्त्रियों को इस प्रकार अवस्था में देख रहा हूँ। इस सेवा के पीछे मेरी प्रेरणा तो शुद्ध है ना। और तब वो ये श्लोक कहते हैं, कामम दृष्टा मया सर्वा, ये सब काम वासनों को उद्दीप्त करने वाले विषय मेरे सामने प्रस्तुत हैं। विश्वस्ता रावण स्त्रिय, रावण अपनी स्त्रियों के साथ यहाँ पर लेटा हुआ है, लेकिन न तुम्हें मनसा किंचित, मैं इन सब सर्वांग सुंदरी स्त्रियों के अर्ध नग्न अवस्था को देखते हुए भी मेरे हृदय के अंदर वैक।